कंगना रनौत का नाम जहाँ भी आता है वहाँ कॉंट्रोवर्सी इस ना हो तो क्या ही मजा बॉलिवुड की क्वीन तो ये स्टार्ट बन ही गई है लेकिन अब कॉंट्रोवर्सी क्वीन का टाइटल भी जी चुकी है ये हसीना अक्टिंग से सब भी को इंप्रेस करना हो या फिर अपने बेबाक अंधास से हर किसी के दिल में जगा बनाना हो इस आक्ट्रस ने हर बार वही किया जो ये करना चाहती थी मीडिया से पंगा लेने के बावजूद फिल्म जज्जमेंटल है क्या को शान से रिलीस किया कंगना ने और अब इस फिल्म के रिव्यूज भी है ता बड़ तोड वेल बात करे कंगना की कॉमेंट्स की तो ये स्टार हमेशा से ही रही है बॉलिवूट के अन्य स्टास के खिलाफ आलिया के अगेंस्ट बोलने से लेकर करन जोहर और सोनम कपूर पर भी कमेंट करने तक कंगना और उनकी बेहन रंगोली ने कोई मौका नहीं छोड़ा बॉलिवूट स्टास को स्लाम करने के लिए लेकिन हाली में कंगना ने कुछ ऐसा किया जिससे हर किसी की आखे खुली की खुली रह गई कंगना ने की अपनी राइवल स्टास की तारीफ कंगना ने की अलिया भाठ, देपिका पाडुकोन और काटरीना के फ की तारीफ कंगना ने इंटर्वीव में कहा क welfare प्राच्छीर और। वेपिका पादूकून इफ्क्षिका पादुकोन इपक्षिण रूटीम, आल्या भ़तुपष चर्पीन स्थपिन स् मिन्हाभ्ण टूर। और। वेशने हैं। विशने खवाज़ आपन केफिता हैं। आपकान। ऑिफृती को अभ्णी ट्र। पादुन बालया पर निशाना सादने के बाद अब कंगना उन्हें के इंस्पिरेशन कह रही है। इस बात को कई लोग दुगलापन भी कह सकते हैं। वैसे आपको बता दे कि कंगना को तापसी के सस्ते कॉपी वाले कॉमेंट के रिप्लाई के बारे में भी बताया गया था। जहाथ आपसी ने रिप्लाई में कहा था, I don't know which role of hers I have imitated. If she thinks I am a copy of hers in a way, सस्ता और महंगा, I would take it as a compliment. Because she is really a good actor. So if I am a copy in a way, then I would take it as a big compliment. तब कंगना ने रिप्लाई में कहा, Well, that's very gracious of her. Well, आप हमें comment कर ये बताये कि आपको क्या लगता है कंगना के इन बयानों के बारे में? Do let us know in the comment section below. Also do like, follow and subscribe to Bollywood now on Facebook, Instagram and YouTube.